सो हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके अपने चैनल brown study में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कुछ ऐसे pramukh desh aur unki sansad के नाम जो कि आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं आपको मिल जाते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा, बोला गया है यहाँ पर भारत की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त दोनों, क्योंकि आपको पता होगा कि भारत की जो संसद है वो तीन सदनों से बेसिकली मिलकर के बनती है। पहला आपका लोकसभा, फिर राज्यसभा और तीसरा होता है राष्ट्रपति। लेकिन यहाँ पर आपको पूछा गया है कि भारत की संसद का क्या नाम है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त दोनों, क्योंकि लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही भारत की संसद कहलाती हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सेकंड नंबर, जिसमें बोला गया है पाकिस्तान की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि पाकिस्तान की जो संसद है उसका क्या नाम है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, राइट आंसर आपका हो जाएगा नेशनल असेंबली एवं सीनेट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है थर्ड नंबर, बोला गया है यहाँ पर अफगानिस्तान की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सोरा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है फोर्थ नंबर, बोला गया है यहाँ पर बांग्लादेश की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जातीय संसद। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है फिफ्थ नंबर, बोला गया है यहाँ पर चीन की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A People's National Assembly. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सिक्स नंबर, जिसमें बोला गया है नेपाल की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राष्ट्रीय पंचायत। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सेवन्थ नंबर, जिसमें बोला गया है म्यांमार की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जिथु हुत्ताओ बुद्धिज्म। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट यहाँ पर आपको दिया गया है एट्थ नंबर, बोला गया है यहाँ पर मालदीव की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मजलिस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है नाइन्थ नंबर, जिसमें बोला गया है जापान की संसद का क्या नाम है। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी डायट। यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि ये जो जापान की संसद का नाम है इसका नाम है डायट, और ये क्वेश्चन जो है ये काफ़ी बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए आपको इस क्वेश्चन को बिल्कुल अच्छे से लर्न कर लेना है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है टेंथ नंबर, जिसमें बोला गया है इराक की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C National Assembly. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है इलेवेंथ नंबर, जिसमें बोला गया है इंडोनेशिया की संसद का क्या नाम है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number D People's Consultative Assembly. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेल्व नंबर, जिसमें बोला गया है ईरान की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मजलिस। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ईरान की जो संसद है उसका नाम मजलिस है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है थर्टीन नंबर, जिसमें बोला गया इजराइल की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नेसेट। ये भी आपके एग्जाम के पर्पज से बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है फोर्टीन नंबर, जिसमें बोला गया है ऑस्ट्रेलिया की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ऑस्ट्रेलिया की संसद का नाम है फेडरल पार्लियामेंट। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है फिफ्टीन नंबर, जिसमें बोला गया है ब्राज़ील की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ब्राज़ील की संसद का नाम है नेशनल कांग्रेस। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी स्टूडेंट्स नए हो इस चैनल पे तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन कॉल पर क्लिक कर लीजिए, साथ में telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको इसका pdf मिल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सिक्सटीन नंबर, जिसमें बोला गया है अर्जेंटीना की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B National Congress. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है सेवनटीन नंबर, जिसमें बोला गया है अमेरिका की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कांग्रेस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है एटीन नंबर, जिसमें बोला गया है कनाडा की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है option number B House of Commons एवं सीनेट। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है नाइनटीन नंबर, जिसमें बोला गया है ब्रिटेन की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पार्लियामेंट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है ट्वेंटी नंबर, जिसमें बोला गया है स्पेन की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाने वाला है ऑप्शन नंबर डी कॉर्टेस। आपको ये क्वेश्चन ध्यान रखना है कि स्पेन की जो संसद का नाम है उसका नाम है कॉर्टेस। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट नंबर, जिसमें बोला गया है रूस की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ड्यूमा। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होता है ड्यूमा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेंटी टू नंबर, जिसमें बोला गया है नॉर्वे की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी स्टॉर्टिंग। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है स्टॉर्टिंग। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है ट्वेंटी थर्ड नंबर, जिसमें बोला गया है जर्मनी की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जर्मनी की जो संसद है उसका नाम है बुंडस्टेक एवं बुंडसराट। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है यहाँ पर 24 नंबर, जिसमें बोला गया है फ्रांस की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, national assembly. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 25 नंबर, जिसमें बोला गया है डेनमार्क की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फोस्केटिंग। क्या हो जाएगा? फोस्केटिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 26 नंबर, जिसमें बोला गया है दक्षिण अफ्रीका की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, house of assembly. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 27 नंबर, जिसमें बोला गया है सीरिया की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, people's council. क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, people's council. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 28 नंबर, जिसमें बोला गया है वियतनाम की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C, option number C आपका राइट आंसर हो जाएगा नेशनल असेंबली। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है यहाँ पर 29 नंबर, जिसमें बोला गया है तुर्की की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B, grand national assembly. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है 30 नंबर, जिसमें बोला गया है अल्जीरिया की संसद का क्या नाम है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A, national popular assembly. तो यहाँ से आपके इस टॉपिक से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समाप्त होते हैं। इस टॉपिक में आपको, आप किसी भी लेवल की तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इन क्वेश्चन से बाहर इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। इसलिए इन सभी क्वेश्चंस के अच्छे से नोट्स तैयार कर लीजिएगा। ये सभी क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, साथ में इसे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। इसका pdf जो है वो मैं आपको telegram channel पर दे दूंगा। telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहां से आप telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर कुछ आपको मटेरियल भी, Study मटेरियल भी प्रोवाइड करा दिया जाता है, जिससे कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होती है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। चलिए कल मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।